इस वीडियो में बिल्कुल शॉर्ट में एक्सप्लेन करेंगे अब तक का क्या अपडेट है सीए न्यू कोर्स के बारे में। कल से मेरे पास हजारों स्टूडेंट्स का मैसेज आ चुका है सीए न्यू कोर्स के बारे में। मैक्सिमम स्टूडेंट्स का सेम डाउट है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब तक देखने को मिल सकता है, क्या अब मई 24 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल हो सकता है या नहीं हो सकता। इस टॉपिक पे पचासों वीडियो बनता है, बहुत सारा कंफ्यूजन होता है। प्लीज आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लीजिए, शायद आप स्टूडेंट्स का डाउट क्लियर हो जाएगा। पहले भी मैं अपडेट कर चुका हूं, एक बार फिर से मैं अपडेट कर रहा हूं। जब भी मैं न्यू कोर्स के रिलेटेड अपडेट करता हूं, एक डाउट है जो जरूर आता है, जो है कि CA intermediate and CA final November 23 का एग्जाम करेंट कोर्स में होगा या न्यू कोर्स में। करेंट कोर्स में ही हो रहा है। एक बार फिर से मैं अपडेट कर रहा हूँ, CA intermediate and CA final November 23 का एग्जाम करेंट कोर्स में होगा। I know कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को ये चीज़ पता होगा, बट ये डाउट आ ही जाता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। और CA Foundation December 23 के रिगार्डिंग में अब तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, बट आप सारे स्टूडेंट्स प्लीज आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा करके करेंट कोर्स में अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। CA Foundation December 23 में रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 जुलाई 2023 है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद बुक भी ऑर्डर कर लीजिए, बुक ऑर्डर करके अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। ये ना सोचे कि न्यू कोर्स में एग्जाम होगा या करेंट कोर्स में दिसंबर 23 का। प्लीज स्टूडेंट्स मेरे बात को समझो कि आप लोग करेंट कोर्स में पढ़ाई करो दिसंबर 23 के लिए। CA Foundation के स्टूडेंट्स बुक ऑर्डर नहीं किए हो तो प्लीज ऑर्डर कर लीजिए। प्रॉब्लम यहाँ से होना स्टार्ट हो जा रहा है मई 24 स्टूडेंट्स को। मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था इंटरनल न्यूज कि मई के लास्ट तक आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। कल के डेट में अपडेट किया हूं मैं कि मीटिंग को 15 जून तक स्थगित कर दिया गया सीए न्यू कोर्स के रिगार्डिंग। और ये स्क्रीनशॉट बहुत ज्यादा वायरल हुआ था। कल के डेट में भी मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था सीए प्रवीण शर्मा सर के बारे में कि उन्होंने ट्विटर पे अपडेट किए थे मई 24 से शायद न्यू कोर्स एप्लीकेबल नहीं हो सकता है, और बोले थे कि सारे स्टूडेंट्स को करेंट कोर्स में अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखे। इसके बाद से मेरे पास 500 स्टूडेंट्स कम से कम ये स्क्रीनशॉट इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप पे भेजे होंगे। और मैंने कल के डेट में भी आप लोगों को अपडेट किया था कि रिलैक्स रहो, 1 जुलाई से पहले तक अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो मई 24 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल हो सकता है। इसके बारे में सीए प्रवीण शर्मा सर ने नोटिफिकेशन के लिए वेट करने को बोले हैं 20 जून 2023 तक, सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन के लिए। इसके आसपास अगर नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है तो मई 24 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल हो सकता है, अदरवाइज डिफिकल्ट हो जाएगा मई 24 से एप्लीकेबल होना। अगर 1 जुलाई तक भी नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिलता है तो डिफिकल्ट हो जाएगा मई 24 में एप्लीकेबल होना। और अब तक का इंटरनल सोर्स से यही अपडेट है कि 15 से 20 जून के आसपास इसके रिगार्डिंग में ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। क्या होगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, क्या अपडेट आएगा, इस सब के बारे में Chartered Studies इन्फॉर्म करेगा। Chartered Studies ऐसे किसी भी स्टूडेंट्स को नहीं रिकमेंड करता है कि आप लोग न्यू कोर्स का वेट करें। अपना जैसे चल रहा है करेंट कोर्स में प्रिपरेशन स्टार्ट रखें। मई 24 वाले कॉमन सब्जेक्ट पढ़ो ना आप लोग, CA intermediate and CA final के स्टूडेंट्स, और CA Foundation मई 24 वाले भी स्टूडेंट्स का डाउट बहुत ज्यादा आ रहा है आजकल।
थोड़ा सा धैर्य रखो आप लोग फाउंडेशन वाले। और जो भी डायरेक्ट एंट्री का स्टूडेंट है मई 24 में देना चाहते हैं, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, वेट बिल्कुल ना करें। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आईटीओसी कंप्लीट करके रखे। जब तक आप लोग आईटीओसी कंप्लीट करोगे तब तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन मेरे हिसाब से आ जाएगा इसके रिगार्डिंग। मैं कभी भी किसी भी स्टूडेंट्स को ये नहीं बोला हूं कि न्यू कोर्स का इंतजार करो, तो प्लीज आप लोग करेंट कोर्स में प्रिपरेशन रखें। जब नोटिफिकेशन आएगा, अभी समय आने में शायद 15 से 20 जून के आसपास नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आएगा या सीए न्यू कोर्स के बारे में मेरे पास कोई भी इंफॉर्मेशन आता है, सबसे पहले यही चैनल अपडेट करेगा। और कुछ लोग तो मेरे पास हजारों मैसेज करके पूछते रहते क्या मई 24 से एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। ये बात अभी आपको कोई नहीं बता सकता, आपको वेट करना होगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ही। गुड न्यूज है स्टूडेंट्स, जो लोग भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, चाहे आप सीए का लेना चाहो या सीएस का, आप चाहो तो CA Intermediate, CA Foundation का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ले सकते हो या अलग अलग भी CA Foundation का अलग सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, CA Intermediate का। लिमिटेड पीरियड के लिए जल्द से जल्द आप लोग सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। 20% का भी डिस्काउंट चल रहा है, ये ऑफर कभी भी खत्म हो सकता है। आपको कोड यूज करना है charteredstudies10 coupon code. Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए। आप सीए का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, सीएस का, और सीए में भी आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो या अलग अलग सब्सक्रिप्शन, फाउंडेशन का अलग, इंटरमीडिएट का अलग, सारा ऑप्शन अवेलेबल है। कितने मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो ये भी अवेलेबल है। बस आपको कोड यूज करना है charteredstudies10 coupon code. और ज्यादा जानकारी के लिए प्लीज डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना।